नमस्कार, और आप सभी को सबसे पहले स्वतंत्रता दिवस की इस वर्षगांठ की, आजादी की सालगिरह की बहुत बहुत बधाई। आजकल तो चलन है birthday resolution, new year resolution का मतलब हम हर साल बीते दिनों की ओर देखते हैं, कुछ सबक लेते हैं और भविष्य के लिए कुछ प्रण भी लेते हैं। ये अगर हम अपनी निजी जिंदगी में कर सकते हैं तो देश के नागरिक होने की हैसियत से भी हमारी कुछ जिम्मेदारी है, करना चाहिए। एक अवलोकन करें, एक इंट्रोस्पेक्शन करें अपने अतीत का, अपने देश की, समाज की यात्रा का, और फिर अपने कल के लिए कुछ तय करें। 1947 में दो घटनाएं हुई, भारत आजाद हुआ और साथ ही एक नया देश बना, पाकिस्तान। आज हम इन दोनों मुल्कों के सफर पर बात करेंगे। दोनों की यात्रा चुनौतियों से भरी हुई थी, लेकिन भारत ने कैसे उनका सामना किया और आज एक मुकाम हासिल किया जहां उम्मीद है, चमकता भविष्य है और एक खुशहाल वर्तमान है। और क्या चूक हुई है पाकिस्तान से, जहां आज भी आग दिखाई देती है, जाति जुल्म दिखता है, जहां जितनी चुनौतियां अतीत में थीं शायद उतनी या उससे ज्यादा वर्तमान में और भविष्य में भी नजर आ रही हैं। और क्या आजादी जब हमें मिली, उसके साथ-साथ बंटवारे की विभीषिका भी मिली, उसका भी कुछ हिसाब आज बाकी है। आज उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ बहुत सारे आज स्टूडियो में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो 1947 में अपना सब कुछ छोड़कर वहीं पाकिस्तान में यहां आए, जहां परिवार बट गए, जायदादें बट गईं, नस्लें बट गईं। और साथ ही बहुत खास मेहमान यहां हिंदुस्तान से और पाकिस्तान से भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, तो मैं चाहूंगा जोरदार तालियों के बीच हम स्वागत करें हमारे गेस्ट का। दीपक वोरा साहब हमारे बीच हैं, भारत के, भारत के एम्बेसडर, भारत के राजनयिक। आज नहीं, सरकारी नौकरी में तो एक, एक उम्र की लिमिट होती है, लेकिन वोरा साहब तो ताउम्र के लिए भारत के एम्बेसडर हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। हमारे साथ पाकिस्तान से आरजू काजमी जुड़ रही हैं, पाकिस्तान की जानी मानी पत्रकार हैं और बड़ा खुल के बोलती हैं, अपनी दिल की आवाज पहुंचाने के लिए, दिल की बातों को जुबान पर लाने के लिए जानी जाती हैं दुनिया भर में। आरजू, बहुत स्वागत है आपका भी।
Thank you so much.
याना मीर हमारे साथ हैं, भारत की, कश्मीर की, कश्मीर के यूथ की सच्ची और असली आवाज याना मीर, बहुत स्वागत है आपका।
Thank you, thank you so much.
और अमजद अयूब मिर्जा साहब हमारे साथ हैं, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के लोगों की आवाज दुनिया भर में बुलंद करते हैं। मिर्जा साहब, आपका बहुत स्वागत है। स्टूडियो में हमारे साथ एक और बड़ी ही खास शख्सियत आज मौजूद हैं जिनको शायद आप सोशल मीडिया के जरिए सुनते हो या उनके कार्यक्रमों में कभी आपने उनको सुना हो। आज उनकी आवाज सुनना बहुत जरूरी है। हमारे साथ डॉक्टर ओमेंद्र रत्नू साहब हैं, जरा तालियों से डॉक्टर साहब का स्वागत हो। वैसे तो सर्जन हैं, मेडिकल डॉक्टर हैं, लेकिन उन्होंने अपनी जिंदगी डेडिकेट कर दी है पाकिस्तान के अंदर जो हिंदू और सिख हमारे भाई बहन माता बहनें रहती हैं, उनकी जिंदगी बेहतर करने के लिए, उनको यहां भारत लाने के लिए, उनको उनको यहां भारत में बसाने के लिए एक अच्छी जिंदगी और भविष्य देने के लिए।
नमस्कार।
डॉक्टर साहब बहुत स्वागत है आपका भी।
धन्यवाद, धन्यवाद।
और शायन अली, एक चमकता चेहरा हमारी स्क्रीन पर आपको नजर आएगा अभी। शायन अली, जिनका बायो केवल एक लाइन का, ये खुद ही लिखते हैं, पैदाइश से पाकिस्तानी, दिल से हिंदुस्तानी। शायन अली, बहुत स्वागत है आपका।
बहुत शुक्रिया, thank you so much.
Vohra साहब, शुरुआत आज के दिन की आपसे। जैसा मैंने कहा, उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आजाद हुए और एक नया देश बना, दो सफर चले, तो वो सफर कहां तक पहुंचे हैं और आ, कैसे कैसे तय किए गए हैं, हमने क्या किया है और पाकिस्तान ने क्या किया है?
आभारी हूं सर कि आपने ये मौका दिया आपके शानदार चैनल पर शरीक होने का। 2010 तक, आप बड़े ध्यान से सुनिएगा, पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम हमसे ज्यादा थी। अब हमारी तीन गुना है पाकिस्तान की अपेक्षा। मेरी आर्थिक व्यवस्था चार ट्रिलियन पहुंच चुकी है, अभी हमने ऐलान नहीं किया, हो जाएगा। उनकी हम 250 बिलियन पे फंसी हुई और घट रही है इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट। ये पहली चीज है। दूसरी चीज जो आप नोटिस करेंगे सर, रेप्यूटेशन पूरी दुनिया में। सर अब समाप्त करते बता देता हूं, मैं अमेरिका से हाल ही में लौटा हूं। सिक्योरिटी चेक हो रही थी एयरपोर्ट पे, नॉर्मली होती है सर जब आप जहाज में बैठते हैं, तो मेरे को चेक करते हुए, पैट डाउन करते हुए मुझसे पूछता है अमेरिकन ऑफिसर, यंग चैप, कि आप कहां से हैं? मैंने कहा मैं एक भारत का राजदूत हूं। बोले इंडिया, फिर मैं आपकी तलाशी क्यों ले रहा हूं? अब आप खुद समझ जाइएगा, ताली तो बजाइए कि किस प्रकार से भारत की छवि दुनिया में पहुंच गई है। किसने किया? एक व्यक्ति ने नहीं किया, लेकिन मौजूदा सरकार, हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, उनकी जो रेप्यूटेशन पूरी दुनिया में है, ये अमेरिकन लोग कहते हैं by far the most popular leader in the world today, Narendra Bhai Damodar Das Modi.
अच्छा, अब मैं जरा आरजू से पूछना चाहता हूं। सबसे पहले आरजू, मुझे बताइएगा कि आप तो इतने लोगों से बात करती हैं, इतने लोग आपके प्रोग्राम में, आपके शो पर भी आते हैं, कभी ये बात भी होती है कि ये बंटवारा ना होता तो अच्छा था, आज हिंदुस्तान का हिस्सा होते तो अच्छा होता, आज जिंदगी कुछ बेहतर होती?
अ, बहुत बार बात होती है और बिल्कुल ये बात भी की जाती है कि टू नेशन थ्योरी जो उस वक्त उस ज़माने में बात की गई वो भी एक चूरन था जो लोगों को खिलाया गया या अपनी पॉलिटिक्स जो है वो चमकाने के लिए शायद ऐसा किया गया। और अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही लोग बात करते हैं जो शो में आते हैं, एक आम सिटीजन से अगर बात करें तो उनको भी ऐसा लगता है कि शायद अगर बंटवारा ना हुआ होता तो बेहतरी होती, लेकिन अब हो चुका है, उसका कुछ किया नहीं जा सकता सिवाय इसके कि अगर एक मुल्क बना लिया है तो फिर उसको संभाला जाए, और उसके लिए मेरा ख्याल है कि इंडिया से बहुत कुछ सीखा जा सकता है और उसमें कोई हरज नहीं है अगर हम इस बात को एक्सेप्ट करें कि किस तरह से आप लोग आगे बढ़े हैं और आपके यहाँ भी बहुत प्रॉब्लम्स थी लेकिन अब नहीं है, तो उन चीज़ों को देख के पाकिस्तान को अपने आप को संभालना पड़ेगा और सीखना पड़ेगा। इसके अलावा कोई और दूसरा रास्ता है नहीं पाकिस्तान के पास।
जैसे क्या मतलब, जब आप जब जब एक हिंदुस्तान की तरफ आप लोग देखते हैं, पाकिस्तानी हिंदुस्तान की तरफ देखता है, तो क्या वो चीजें हैं जिनसे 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 उसको उम्मीद होती है कि ये हमारे मुल्क में भी हो, यहां भी होता ऐसा तो अच्छा होता?
हम्म। बिल्कुल, देखिए दो तीन चीजें। सबसे पहले आपका जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत अच्छा है और सब लोग इस बात को मानते हैं कि पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम अच्छा नहीं है। इसी वजह से हम इस तरह से बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट लोग बाहर नहीं निकाल पाए जो आपके यहाँ से दुनिया भर में गए हैं। इसके अलावा फौज को अपनी जगह पे रखा है आपने। हमारे यहाँ फौज हमेशा जो है वो हर चीज़ में है, सिवाय जो फौज का काम है उसके अलावा एस्टेब्लिशमेंट जिसे हम कहते हैं, अभी भी जो हमारे नए केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर आए हैं उनके लिए भी यही कहा जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट के बहुत नज़दीक हैं, और आते के साथ ही उन्होंने सब सब सबसे पहला स्टेटमेंट जो है वो kashmir के ऊपर ही दाग दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि ये चीजें भी लोगों को पसंद नहीं है। वो चाहते हैं कि फौज अपना काम करे और पॉलिटिशियंस को अपना काम करने दे। ये जो मुसलसल फौज इंटरफेयर करती है हर चीज के अंदर, एस्टेब्लिशमेंट के नाम पे हमें बार बार डराया धमकाया जाता है, वो चीज हमें भारत में दिखाई नहीं देती। तो ये भी एक चीज है जिसके लिए लोग जो है तारीफ करते हैं बिल्कुल। और इसी के आपके ज़ाहिर इकोनॉमी भी आपके आगे जा रही है, आपकी फॉरेन पॉलिसी भी इंडिपेंडेंट है, आप लोग किसी से डिक्टेशन नहीं लेते। हमें तो अपना आर्मी चीफ भी अगर रखना होता है तो अमेरिका से पूछना पड़ता है कि बताइए जी किसको लेकर आए। तो जब हर चीज में आपको दूसरी कंट्री की तरफ देखना पड़ेगा और उनका डिक्टेशन लेना पड़ेगा तो जाहिर है ये सब चीजें आपके यहाँ होती हुई हमें दिखाई नहीं देती। तो इस चीज को लोग अब मानने लगे हैं। सोशल मीडिया का जमाना है, अब चीजें ढकी छुपी नहीं रह सकती, पहले की तरह कोई गलत बात नहीं की जा सकती। तो इस वजह से कई लोग इन चीजों को पसंद करते हैं।
अरे चलिए अब जरा कुछ हम लोग बात करते हैं, क्योंकि हमारे शो का नाम है सरहद, और 14 अगस्त पाकिस्तान में जो है आ, गलत ये कुछ लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की आज़ादी का दिन है। पाकिस्तान की आज़ादी का दिन नहीं, पाकिस्तान की पैदाइश का दिन है, क्योंकि 14 अगस्त से पहले, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले तो पाकिस्तान जैसा कुछ था नहीं, वहां पाकिस्तान बना था, हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था।
क्रिएशन।
लेकिन क्या इस बंटवारे के कुछ अनफिनिश्ड पहलू भी हैं, कुछ कुछ काम जो छूट गए, जो आज भी छूटे हुए हैं, जिन पर बात होनी चाहिए। जैसे kashmir, पाकिस्तान का kashmir के साथ एक ऑब्सेशन रहा है, शायद आज भी, अभी आरजू से हम पूछेंगे, लेकिन यहां भारत में kashmir कहां बढ़ गया, कहां पहुंच गया, खासकर 370 हटने के बाद। तो मैं अब सीधे याना का रुख करना चाहता हूं। याना, आप, मुझे लगता है कि शायद यूथ में वो सबसे बुलंद आवाज थी जो कहती थी कि ये 370 है जिसने बेड़ियों में जकड़ा हुआ है अभी भी कुछ मायनों में, और कश्मीरियों के जहन को, और ये बेड़ी टूटनी चाहिए, और वो बेड़ी आज से 4 साल पहले टूट गई। तो मुझे आपसे ये समझना है, वो बेड़ी टूटने के बाद आज kashmir कहां जाकर के खड़ा हुआ है?
देखिए, 890 सिटीजन फ्रेंडली लॉज थे जिनके बारे में कश्मीरियों को पता ही नहीं था, जो इंडिया में लोग एंजॉय करते थे सिटीजन फ्रेंडली लॉज। 890 ऐसे लॉज जो हैं जुवेनाइल्स को लेके, सीनियर सिटीजन्स को लेके, कई चीज़ों को, इनहेरिटेंस लॉज, औरतों की हुकूक, ये सारे इनको पता ही नहीं थे जब तक 370 नहीं हटा। इनको लग रहा था, इनको बोला गया था, जो दो फैमिलीज हमेशा kashmir पे राज करती थी, इनको बोला जाता था, ये बोलते थे आवाम को कि भाई हमारा जो है सब कुछ 370 है, जबकि 370 का आवाम से कोई लेना देना नहीं था, आवाम को उससे कोई बेनिफिट नहीं था। बेनिफिट था तो उन दो फैमिलीज को था जो मतलब एक फुटबॉल की तरह जो सियासत को ना, कभी हमारे पास कभी तुम्हारे पास, ये जो करते थे मुफ्ती अब्दुल्ला, उनको बेनिफिट था क्योंकि 370 की वजह से जो है उन पे वो अकाउंटेबिलिटी नहीं होती थी कि सेंटर से जो फंड्स आते थे पब्लिक के लिए, वो फंड्स का वो क्या करते हैं। तो वो 370 उनको इसीलिए इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि वो उसके पीछे छुप के पैसों की हेराफेरी करते, अपनी तिजोरी भरते थे। लेकिन आवाम को ये बात पता नहीं थी, आवाम मासूम थी। लेकिन जब 370 हटा, जाहिर सी बात है पहले तो आवाम डर गई, उनको लगा पता नहीं अब क्या मुस्तकबिल होगा। लेकिन जब उन्होंने देखा एक एक करके जो लॉज आ रहे, जिस तरह की स्कीम्स आने लगी हैं जम्मू kashmir में, आवाम हैरान हो गई। मतलब आप देखिए तेजस्विनी स्कीम, आप देखिए रूरल वुमेन्स सस्टेनेबिलिटी स्कीम्स, जिसमें जो गांव की औरतें हैं उनको एम्प्लॉयमेंट देने के लिए स्कीम्स है। अच्छा, यंगस्टर्स को इतने सब्सिडाइज्ड लोन्स मिल रहे हैं आजकल जो है हर कोई, आपको पता है एमएसएमई रजिस्ट्रेशंस 2.5 लाख हुए हैं, 2.5 लाख एमएसएमई रजिस्ट्रेशंस जब से 370 हटा, जब से ये एमएसएमई का स्कीम इंट्रोड्यूस हुआ है। यही 2.5 लाख एमएसएमई जो रजिस्टर कर रहे हैं युवा, पहले ये 500 रुपीस पर डे में पत्थर उठाया करते थे, स्टोन पेल्टर बना करते थे। इसी से समझ में आता है आज एमएसएमई रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, यानी कि ये एंटरप्रेन्योर्स बन रहे हैं। 2.5 लाख में से 38,000 जो है ये औरतें हैं, ये बिजनेस वाले, बिजनेस पर्सन्स बन रहे हैं, जबकि एक जमाने में ये स्टोन पेल्टर बना करते थे।
तो जो चेंजेस आने, रोजगार था, पांच, पांच लाख का एक पैकेज होता था जिसमें it was inclusive of stone pelting भी होगा, असैसिनेशन भी होगा, इस तरह की चीजें।
मतलब पत्थरबाजी रोजगार था,
ये, ये एक बिजनेस कॉन्फ्लिक्ट एंटरप्रेन्योरशिप इसको कहते हैं, जो एक बिजनेस बन चुका था।
अब वो कहां चले गए सब पत्थरबाज? बंद कैसे हो गए?
वो सारे एमएसएमई रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, अब बिजनेसमैन बन रहे हैं, अपने अपने रेस्टोरेंट्स खोल रहे हैं, दुकानें खोल रहे हैं, ऐसे ऐसे। और, और जिस इंटरनेट का बार बार कहा जाता है कि kashmir में इंटरनेट बंद है, इंटरनेट बंद है, पाकिस्तान का ये एक और प्रोपेगेंडा है। मैं बता दूं, Kashmir was one of the first states जहां पे फाइव जी आया और सबसे ज्यादा जो है बिजनेसेस आज kashmir में जो युवाएं बिजनेसेस कर रहे हैं वो इंटरनेट पे कर रहे हैं। और ऐसे ऐसे बिजनेसेस मैंने कभी नहीं सुने थे, लेकिन आज जिस स्पीड का इंटरनेट चलता है, आज भी आप देखिए, आप आरजू की इंटरनेट पे ध्यान दीजिए, कभी भी ये रुक सकता है, कभी भी हैंग हो सकता है, लेकिन हमारा <laughs> इंटरनेट जो है kashmir में फाइव जी चलता है। और दूसरा इनकी आप देखिए, इनके अच्छे अच्छे इलाकों में, जिस गिलगिट बाल्टिस्तान जो हमारी रियासत का ही हिस्सा है, जो उनके पास है, सारी नदियां वहां से निकलती हैं, मुजफ्फराबाद से निकलती है, लेकिन वहीं के लोगों को जो है इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। चौबीस चौबीस घंटे, मतलब दिन में बाईस बाईस घंटे, ऑलमोस्ट फुल डे इनको लोड शेडिंग सहना पड़ता है, इलेक्ट्रिसिटी पावर कट, ये इनकी हालत है।
ये जो जितनी तरक्की की रफ्तार kashmir की बता रही हैं याना, इसका कभी कोई जिक्र या इसकी ये खबरें कभी पाकिस्तान पहुंचती हैं आरजू? और क्या kashmir का कुछ ऑब्सेशन पाकिस्तान के नेताओं में वो कुछ कम हुआ है?
देखिए, बिल्कुल ये खबरें पहुंचती हैं पाकिस्तान में, और जाहिर है कि अगर पैसा है हिंदुस्तान के पास तो वो kashmir में लगा रहे हैं, पाकिस्तान के पास पैसा नहीं है और ये सभी जानते हैं कि इकोनॉमी की क्या हालत है। तो वो मुझे नहीं लगता कि हम वो kashmir के उसमें से एक जो नशा सा करते हैं लोग उसमें से निकल पाएंगे, क्योंकि तभी तो हम भारत को अपना दुश्मन बताते हैं, तभी तो हम डिफेंस बजट बढ़ाते हैं, और तभी तो हमारे, आपको पता है ना, कॉर्नर के प्लॉट और इधर उधर बहुत कुछ खरीदना होता है हमारे फौजियों को, जो आपके फौजी तो ले नहीं पाते क्योंकि आप लोगों को खाना चबाना ही नहीं आता।
अरे मैं आज आपसे ये बात जरूर पूछता हूं, मैं कई बार सोचता था कि आप मिलेंगे तो बात करूंगा। आप ये इतनी बातें खुलकर कह देती हैं, ये प्लॉट प्लॉट किस किस को मिलते हैं, आपको कभी डर नहीं लगता पाकिस्तान में रह के?
नहीं, मुझे डर नहीं लगता, शायद ये मेरा पैदाइशी मेरे अंदर है कि मुझे डर नहीं लगता।
मिर्जा साहब, मैं पीओके की कई बार तस्वीरें आती हैं, हम देखते हैं वहां लोग सड़कों पर उतरे हुए हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कई बार आज़ादी की मांग करते हैं पाकिस्तान से। वहां पर लोग जो हैं किस हाल में हैं? पाकिस्तान के वो लीडर, पाकिस्तान के वो नेता जो ये कहते हैं कि हम kashmir यहाँ, यानी ये हमारा kashmir, इसकी हिंदुस्तान का kashmir, उसकी बात हम दुनिया को पहुंचाएंगे, उनके कब्जे में जहां वो लोग रह रहे हैं उनकी आवाज नहीं पहुंचती उन तक?
जी बहुत शुक्रिया शर्मा साहब। आपने फरमाया कि हम देखते हैं आए दिन वहां पे प्रोटेस्ट होते हैं, आए दिन नहीं होते, हर दिन होते, आज भी हो रहे हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है कि सदनोती जो है वहां की हर तहसील में धरना है इस वक्त सूरत हाल ये है कि सत्रह तारीख की कॉल दी हुई है पेंशनर्स ने कि उनको तीन तीन महीने से पेंशन नहीं मिली। उन्होंने कॉल दी हुई है कि मुजफ्फराबाद में प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट का वो घेराव करेंगे। पाँच सितंबर को पूरे पीओजेके में पहिया जाम हड़ताल है। मैं क्या क्या आपको गिनाऊं, हर रोज मुजाहरे हो रहे हैं। और जहां तक हालात का ताल्लुक है, आप कोई भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर की फिल्म पुरानी उठा के देख लें जिसमें जेल जापानीज की जेल्स दिखाई हैं, जैसे the great escape है या और ब्रिज ऑन रिवर है, ये आप फिल्में देख लें, उसमें जो कैदियों का हाल है वही हमारा हाल। हमारे पास ना खाने को है ना पीने को है, हम एक जेल में हैं। आप ये क्यों नहीं समझते कि उन्नीस सौ सैंतालीस बाईस अक्टूबर से लेके आज तक भारत का 70 लाख आदमी, 60 से 70 लाख बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें जो भारतीय नागरिक हैं, वो पाकिस्तान की कैद में, पाकिस्तान की उस जेल में है जिसका नाम पीओजेके और पीओजीबी है। और हमने, हमारी पूरी इस वक्त कोशिश है और हम कैंपेन चला रहे हैं पूरे पीओजेके और पीओजीबी में कि भारत के साथ जो है वो रीयूनिफिकेशन होनी चाहिए और फौरन होनी चाहिए। और इसमें देखिए पैसे का मसला नहीं है।
क्या क्या ये क्या ये पीओ क्या ये पीओजेके के मेजॉरिटी बाशिंदे की आवाज है कि हम हिंदुस्तान का ही हिस्सा हैं?
देखिए, मैं सवाल का इसलिए जवाब नहीं दे सकता कि मैं मैं वहां पे नहीं हूं और मैं वहां कोई जो है ना सड़क पर खड़े होकर सर्वे नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैं ये सवाल लेके सड़क पर खड़े होकर सर्वे करूंगा क्या आप भारत के साथ वापस जाना चाहते हैं या हाँ या ना, तो सबसे पहले एजेंसियों वाले मुझे उठा के ले जाएंगे। तो ये इस तरह से नहीं होता है। इस वक्त जो मेजॉरिटी है हमारी यूथ की, वो तकरीबन समझ लें 99.99% लोग पाकिस्तान के ओपनली खिलाफ हैं और ओपनली कहते हैं कि हमें पाकिस्तान से आज़ादी चाहिए। अब देखें, बात यह है, इंडिया में शामिल हम लोग जो होना चाहते हैं ना, वो इसलिए नहीं होना चाहते कि जैसे आपके जो मेहमान हैं उन्होंने कहा कि चार ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी इंडिया बन गई। नहीं, हमें पैसे नहीं चाहिए भाई, हमें सिर्फ पाकिस्तान की जो गुलामी है इससे आज़ादी चाहिए।
ये हम कैसे मान लेते हैं कि हमारा पार्टीशन मुकम्मल हो गया पीओजेके जब तक नहीं है और वहां के वहां के लोग हमारे लोगों के साथ नहीं है।
बिल्कुल नहीं हुआ मुकम्मल।
अभी अभी हमारे मेहमान जो कह रहे थे कि वहाँ के लोग, उनके दिल में क्या भावना है। सर, आप लोगों को मालूम होगा शायद 2012 में शिया मुस्लिम्स को बस से बाहर निकाला गया था कोहिस्तान में। कारगिल में मैं ऑटोनोमस हिल डेवलपमेंट काउंसिल जो हमारी है, मैं स्पेशल एडवाइज़र हूँ, तो वहाँ पर एक मूवमेंट चली थी शिया मुस्लिम्स में गिलगित बाल्टिस्तान के, कारगिल चलो।
कि कारगिल में हम बहुत सुरक्षित हैं, अपने एरिया में हम सुरक्षित नहीं हैं। इससे ज्यादा मैं क्या कह सकता हूं। We want to go to India क्योंकि भारत में हम सुरक्षित हैं, भारत की फौज हमारी सुरक्षा करेगी, जबकि हमारी अपनी फौज, पाकिस्तान की फौज हमें एक्सप्लॉइट करती है और भारत की फौज हमारी दोस्त है, हमारी मित्र है। कारगिल चलो, आप कभी गूगल करके ये मूवमेंट देखिएगा, 2012 में हुई थी, कई हजार लोग बॉर्डर की तरफ आए थे, लेकिन पाकिस्तानी फौज ने उनको रोक दिया था, वो आगे नहीं बढ़ पाए थे। What more can I say, sir?
अच्छा, अभी जब आप बात कर रहे थे, जब ये सारी चर्चा कर रहे हैं, मैं डॉक्टर साहब के जो है भाव पढ़ने की कोशिश कर रहा था कि हम पीओजेके के, के लोगों को लेकर के हमारे मन में कंसर्न है, होना चाहिए, क्योंकि हमारा ये भारत का रेजोल्यूशन है, ये हमने ऐद किया हुआ है कि वो, वो पूरा kashmir हमारा है, केवल ये नहीं जहां आज, जहां आज हमारी सरहद हमें लगानी पड़ी है या जहां हमें बाउंड्री बनानी पड़ी है, फेंसिंग करनी पड़ी है, उससे आगे भी। लेकिन जो दूसरा अनफिनिश्ड बिजनेस है इस पार्टीशन का, डॉक्टर साहब जिनके लिए आप काम कर रहे हैं, वो लाखों हिंदू, मुझे नहीं पता एग्जैक्ट संख्या क्योंकि आप काम करते हैं, आप बताएंगे, हिंदू सिख एक करोड़ पाकिस्तान में हैं, उनकी जिंदगी को जिंदगी बताना, बनाना, मैं ठीक कह रहा हूं?
एक करोड़। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये महापाप इस देश के जो तथाकथित विभाजन, मैं उसको विभाजन नहीं मानता, मैं उसको केवल सत्ता का हस्तांतरण मानता हूं। मेरी दृष्टि हिंदू सिखों पर समाप्त हो जाती है। और अगर पाकिस्तान में 15% हिंदू थे इस तथाकथित सत्ता के हस्तांतरण, तथाकथित विभाजन के समय, आज उनकी जनसंख्या 2% कैसे है? एक इंटरनेशनल जुडिशियल कमीशन बैठना चाहिए। कहां गए ये हिंदू? इस देश की मरी हुई हिंदू नेतृत्व तो पूछता भी नहीं है इस सवाल को कि एक
बिल्कुल बैठना चाहिए, बिल्कुल बैठना चाहिए। एक लाख हिंदू तो मीरपुर डिवीजन में कत्ल किया इन्होंने पार्टीशन के टाइम, उसका जवाब भी दे।
बताइए।
मैं मीरपुर से हूं। एक लाख हिंदू सिख को पत्थरों से, ईंटों से कूट कूट के उनके सर खोल के उनको मारा।
नौ, हाँ हाँ
पांच हजार महिलाएं जो है उन्होंने सिर्फ दरियाओं में छलांग लगाई, हिंदू और सिख महिलाओं ने। लेके जाते हैं हम, मैं और आप लेके चलते हैं इसको पाकिस्तान को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, वहां पे हम करते हैं इन पे मुकदमा।
एग्जैक्टली।
मेरे रिश्तेदार, मेरे इंटर मैरिजेज हुई हुई थी।
इस विषय पर मेरी जो पीड़ा है वो ये है कि लगभग एक करोड़ हिंदू पिछले सात दशकों में इस पूरी मानव दृष्टि के आंखों से इस धरती से गायब कर दिए गए। या तो वे मार डाले गए, या उनका धर्मांतरण कर दिया गया, या वे वो उस देश से पलायन करके किसी अनजान जगह पर चले गए।
दोनों जहान अपनी मोहब्बत में हार कर वो जा रहा है कोई शब गम गुजार कर। पाकिस्तान में जन्मने वाला हिंदू और सिख एक श्राप के साथ जन्म लेता है। वो एक ऐसे समाज में आंख खोलता है वो बच्चा जो समाज प्रथम दिन से उसका दुश्मन है। और ये दुनिया मस्त अपनी दुनिया अपनी सफलता और तीन चार ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी में मजे कर रहे हैं। हम लोग एयर कंडीशन चेंबर्स में यहां बैठकर बात कर रहे हैं। यूरोपियन यूनियन की पार्लियामेंट मई 2019 में एक रिपोर्ट जारी करती है, सब कर लें गूगल। तीन हिंदू सिख बच्चियां प्रतिदिन उनके घरों से उठाई जाती हैं, पूरा पूरा गांव उनकी इज्जत लूटता है और एक सत्तर साल के बूढ़े आदमी से उस छह साल की बच्ची का विवाह कर दिया जाता है। इक्कीसवीं शताब्दी में सबकी नाक के नीचे यह सवाल उठाता हूं मैं। और जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट इतना करुणापूर्ण कानून ये सरकार लेकर आती है तो उसके खिलाफ एक हत्यारी सोच के तहत शाहीन बाग बिठाए जाते हैं और हिंदू समाज नपुंसक पड़ा पड़ा देखता रहता है। उसके खिलाफ हिंदुओं ने अपने प्रदर्शन क्यों नहीं किए? और उसके बाद आज चार साल हो गए, चार साल होने को आए, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट इंप्लीमेंट नहीं हुआ। सीधी सी बात है, ये घर हिंदुस्तान हिंदुओं के लिए है भाई। धर्म धर्म के आधार पर हुआ था ना पार्टीशन, ये मैंने मैंने तो नहीं किया था, मैं तो उस वक्त पता नहीं कौन से पिछले जन्म में क्या था। और बाबा साहब अंबेडकर की पुस्तक पढ़ लें सब जो सुबह शाम कस्में खाते हैं। किस मुंह से इस देश के दलित नेता सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का विरोध कर रहे थे जब उसके direct beneficiaries, citizenship amendment act के डायरेक्ट बेनिफिशियरीज दलित समाज के लोग थे।
हमारे यहाँ, हमारे पास कुछ ऐसे हमारे सिटीजन्स हैं, हमारे बुजुर्ग माता पिता समान तुल्य लोग हैं जिनके परिवार उन्नीस सौ सैंतालीस में यहाँ आए थे, उनको आज भी उनको पता है मतलब बंटवारे का और आज़ाद, आज़ादी का और गुलामी का फ़र्क क्या होता है।
देखिए।
आज हम आज़ादी का जश्न मना रहे हैं और साथ साथ गम भी कर रहे हैं बंटवारे का।
हाँ जी, हाँ जी।
आप जब आए थे क्या उम्र थी आपकी?
बात यह है कि मैंने मेरे पाकिस्तान से ही अर्ज है कि उग्रवाद बंद करो, और उग्रवाद बंद करोगे तो दोनों मुल्क जेल उगर सन उन्नीस सौ सैंतालीस आज़ादी थी, या इधर से जो मुसलमान गए हैं या उधर से जो हिंदू आए हैं, उनसे पूछा जाए आज़ादी क्या होती है, इनको क्या पता आज़ादी क्या है।
अच्छा,
आज़ादी वो है कि वो उधर के मुसलमान मर रहे हैं जो गरीब हैं और इधर के खुशहाल हो रहे हैं। हिंदुस्तान से फ़ायदा उठाना है तो उग्रवाद बंद करो। मेरी उम्र नब्बे साल की है, मैं जेल अब का रहने वाला हूँ। इतनी कत्लाम की है तुमने जिसका कोई हिसाब नहीं। बच्चे इधर के जो मुसलमान गए उनसे आज़ादी पूछो या उधर से हिंदू जो आए उनसे आज़ादी पूछो, तुम्हें क्या पता आज़ादी क्या चीज़ है।
हाँ जी, इधर से जो मुसलमान गए वो सड़कों पर सोए, उधर से जो हिंदू आए वो भी सड़कों पर सोए। तुम तो खाली मूछों को ताव दे के ताड़ी बगा मार रहे हो। हाँ जी, आज़ादी आज़ादी वो होती है, अमन आराम से रहो। जो तुम्हारा प्रधानमंत्री बना वो ही जेल में गया है। हमारे प्रधानमंत्री देखो मैं ऐश कर रहे हैं, दुनिया को हिंदुस्तान में खींच के ले रहे हैं। आपके प्रधानमंत्री जो जाते हैं मुर्गा खाते हैं और कुछ नहीं कर सकते। हमारे प्रधानमंत्री जो दाल खाते हैं मगर सबसे ऊंचा नाम कर दिया हिंदुस्तान का।
आप कहाँ, आप वहां आपका परिवार आया, कहां से आए थे पाकिस्तान से?
हम झेलम से आए थे, झेलम के साथ दीना शेखुपुर, शेखुपुर हमारे जम्मू जम kashmir के साथ लगता है ढाई तीन किलोमीटर दूर है हमारे से।
हम्म
हाँ जी, उस वक्त क्या हुआ, हमारे शहर कुछ भी नहीं था। रात को हम अच्छे भले सोए हैं और सुबह जब उठे चारों तरफ से इन्होंने संदेशे भेज दिए साइकिलों पर। उस गाड़ियाँ तो होती नहीं थी, साइकिलों पर पाँच सौ गाँव लगता था। पच्चीस पच्चीस हज़ार इधर से आ रहे हैं, पाँच सौ इधर से आ रहे हैं, हज़ार इधर से आ रहे हैं, दो हज़ार। शहर में कम से कम चालीस हज़ार मुसलमान हो गया था। हाँ जी, एक हिंदू थानेदार था, वो इतना दिमागदार था कि मैं आपको क्या बताऊं। उसने सब काफिले को बाहर रोक लिया और रोकने के बाद बोला कि तुम्हें क्या चाहिए। इनके दिमाग होते हैं मोटे, अकल नहीं है इनको बिल्कुल, एक पैसा भी आपको मैं बताऊं। उन्होंने कहा कि हमारे मुलजिम है ये, इनको पकड़ लो। उसने कहा मैं ठीक, मैं शहर में आपको नहीं घुसने दूंगा। उसने जो जो नाम लिए इन्होंने वो मुलजिम उसने पकड़ लिए। हाँ जी, इनके सामने खड़े कर दिए। हाँ जी, सब हजूम चला गया। उसके बाद रात को फिर हमला हुआ हमारे ऊपर।
हम्म फिर आपको छोड़ के आना पड़ा।
हाँ जी।
सर, आप, आप आपकी फैमिली कहां से आई थी सैतालीस में?
हमारी फैमिली गुजरांवाला हाफिज़ाबाद कामों की मंडी से आई थी। तो एकदम दुकान थी हमारे नाना जी की और हमारे पिताजी का चावलों का कारोबार था। तो एकदम कहते हैं जी चलो चलो, रोले रोले पड़ गए। उस समय रोले कहते थे कि रोले पड़ गए और बलवई आ गए, हमला हो गया।
तो हमला हो गया।
तो हमला हुआ रातों रात, फिर मिलिट्री के जो ट्रक आए उस पर हमारा परिवार पूरा यहाँ से आया। मेरे पिताजी एक बात बताते थे हमको कि हमारे एक हमारे एक लीडर ने ये कहा था कि मेरी लाश पे बनेगा पाकिस्तान।
एथनिक क्लेंजिंग है ये, एथनिक क्लेंजिंग।
उसकी लाश तो नहीं गिरी, पर हमारे पचास लाख लोग वहां मारे मारे गए। और आप ये देखो कि हमारे गुरुद्वारे ननकाना साहब, पंजा साहब, डेरा साहब, लाहौर और महाराजा रंजीत सिंह की जो हमारी राजधानी थी वो लाहौर वहां पे रह गई। आप ये अभी डॉक्टर साहब ये कह रहे थे कि ये खोल दिया जाना चाहिए बॉर्डर, मैं इसके हक में हूं कि बॉर्डर खोल दिया जाए, बजाय उधर के हिंदू और सिख इधर आए, यहाँ के सिखों को कहो कि अपने स्थान ले लें, हम अपना स्थान खुद ले लेंगे।
और हमारी मिलिट्री इस बात के लिए कैपेबल है। ये दो दिन का, जैसे शास्त्री साहब ने कहा था कि हम भी टहलते टहलते लाहौर हो आएंगे, तो मेरे वहाँ पे एक हमारे दोस्त थे, वो मिलिट्री में थे उस समय, तो पैंसठ की लड़ाई में उन्होंने लाहौर के थाने के ऊपर अपना तिरंगा झंडा लड़ा दिया था। तो वो समय था हम नेगोशिएशन कर पाते, इंदिरा जी नेगोशिएशन कर पाती शिमला समझौते में कि हमारे जो इलाके का ये करतारपुर साहब हमारे मोदी साहब ने खुलवा दिया, दो किलोमीटर का एरिया है। अगर ये चाहती इंदिरा गांधी तो वहाँ पे हमारा ये स्थान सारे ले सकती थी, हमारे धर्म स्थान ले सकती थी। हमारा कितना नुकसान हुआ, हम आज तक खड़े नहीं हो पाए।
आज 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 भी आप कभी संपर्क में रहते हैं वहां पर जो सिख भाई बहन है, हिंदू भाई बहन है, क्या हालत है उनकी?
हाँ जी, हम हम मेरे पिताजी के साथ मैं एक बार वजीराबाद गया था, वो जो गुजरांवाला में पहला रेलवे स्टेशन है वजीराबाद, तो वहाँ पे हमें कुछ लोग मिलने आए थे। वहाँ के जो वसनीक थे वो गलत नहीं थे। हमने उनसे पूछ, मेरे पिताजी ने उनसे पूछा कि आपने, आपको क्या फ़र्क नज़र आता है कि हम यहाँ से चले गए और दूसरे लोग वहाँ से आ गए? तो उसका ये जवाब था कि हमने हंस ले लिए और कौवे खरीद लिए। ये ये बहुत बड़ी बात थी कि हमने हंस देकर कौवे खरीद लिए। उन्होंने हमको हंस की तस्वीर दी। और आज ये हम जानते हैं कि आज के जो वहाँ के लोग हैं वो आज भी ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान का यहाँ पे राज होना चाहिए। ये बहुत बड़ी बात।
वोरा साहब, दो जगह से बात आई भाई, या तो सबको यहां बुला लो वहां जिनके ऊपर जुल्म हो रहे हैं हिंदू सिख के ऊपर, या फिर कुछ करे सरकार, कुछ इलाज करे।
इससे पहले कि मैं आपके प्रश्न का जवाब दूं, मैं क्षमा चाहता हूं।
जी
नब्बे साल के बुजुर्ग हमारे सामने बैठे हैं, ये हमारी परंपरा है। Sir, I am sorry, I couldn't resist, I am sorry, क्षमा चाहता हूं।
नहीं नहीं
इसमें दो चीजें होती हैं सर, एक इमोशंस होती हैं, एक हकीकत होती है। आज जो हमारी दुनिया है उसमें हम दो मूवमेंट्स देख रहे हैं। एक मूवमेंट देख रहे हैं रीयूनिफिकेशन की, ईस्ट वेस्ट जर्मनी का तो आप जानते हैं क्या हुआ था। दूसरा हम देखते हैं ब्रेकअप की, नॉर्थ साउथ सूडान जहां मैं आपका राजदूत था, इरिट्रिया इथियोपिया हमने देखा है वो अलग हो गए। लेकिन जो हम देख रहे हैं इस समय पाकिस्तान में, ये एक ना, एक नेचुरल मूवमेंट, एक ऑर्गेनिक मूवमेंट खड़ी हो रही है। अल्टीमेटली सर, ताकत किस चीज में होती है, अट्रैक्शन कहां होता है? It's the economy. Bill Clinton ने अपनी इलेक्शंस 1990 में अमेरिका में, लोगों ने कहा कि आपके लिए क्यों वोट करें, जॉर्ज बुश के लिए क्यों नहीं? बोले it's the economy stupid. इसका मतलब है जब आपके पास आर्थिक ताकत है, लोग आपके पास आएंगे जिनका हक है आपके पास लौटना, क्योंकि हम तो भारत मां कहते हैं ना सर, अब मां अपने बच्चे को ठुकराती नहीं है, मां सारे बच्चों को स्वीकार कर।
वो बता रहे ना लेकिन सर डॉक्टर साहब कि कहां
एक आखिरी चीज सर, आप बता रहे थे कि पाकिस्तान से आपकी फैमिली आई। सर, उन्नीस सौ सैंतालीस में एक यंग हैंडसम फौजी ऑफिसर ट्रेन को एस्कॉर्ट कर रहा था, वो पेशावर का रहने वाला था। लाहौर की एक महिला उस ट्रेन में थी, बहुत खूबसूरत थी। मुलाकात ट्रेन में हुई, अड़तालीस में उनका विवाह हुआ, इक्यावन में मेरा जन्म हुआ sir. I am a product of partition sir.
नहीं, मैं चाह रहा था कि डॉक्टर साहब जो बात कह रहे थे कि हम तो चाह रहे हैं लाना, ये इनके जैसे लोग काम कर रहे हैं, लेकिन वहां से लोग आना चाहते हैं, कभी वीजा की दिक्कत है, जो आ जाता है यहां पर वो किन हालात में
नहीं, ये इस, ये जो इस वक्त
देखें, कोई अपनी धरती क्यों छोड़े भाई,
रहता है, हम उसके लिए नहीं कर कुछ कर पाते।
ये जो इस वक्त जो पैरालिसिस इस गवर्नमेंट का है वो बहुत निंदनीय है, शोचनीय है और वो एक मेरे लिए और हमारे जैसे हिंदुओं के लिए बहुत पीड़ा का विषय है।
कोई अपनी धरती क्यों छोड़े?
जहां हृदय में धन्यवाद है rajnath singh जी के प्रति, वहां इस सरकार के प्रति मन में पीड़ा भी है और शिकायत भी है। दर्जनों मैसेजेस मेरे मोबाइल में पड़े हैं, आपको अभी दिखा सकता हूं।
हम्म।
रोते हुए हिंदुओं के फोन आते हैं प्रतिदिन, डॉक्टर साहब कलमा पढ़ना पड़ रहा है, डॉक्टर साहब कुछ करो। मैं क्या जवाब दूं उनको? जिस समाज में स्कूल में हिंदुओं के प्रति घृणा सिखाई जाती है, पूछ लें इन पाकिस्तान से आने वालों से, इनके स्कूलों में हिंदुओं के प्रति घृणा सिखाई जाती है। जिस समाज के टीवी पर एंकर्स बैठकर हिंदुओं को खुली गालियां देते हैं, वहां आपने मगरमच्छों के बीच में इन निरीह लोगों को छोड़ रखा है। That means you do not understand jihad. इसका मतलब आपने कोई अपना पूर्व पक्ष किया ही नहीं है। You do not understand the threat. आप कोरोना को पैरासिटामोल से ठीक नहीं कर सकते, वो प्रयास ही सेल्फ डिफीटिंग है।
नहीं, नहीं, डॉक्टर साहब मुझे बताइए, आप अभी भी वो लोग आते हैं ना, आपके प्रयासों से आते हैं, खुद आते हैं, कैसी भी जद्दोजहद करके आते हैं।
सर 1500 एप्लीकेशन हमारी संस्था फाइल करती है वीजा की पर मंथ, पता है कितने मिलते हैं?
जी, हम्म, इसीलिए मैंने आपसे पूछा इसका क्या है प्रैक्टिकल सोल्यूशन, तो कुछ हमें पता चले ना।
30। अरे जो 2000 वीजा इंडियन स्टेट ने ग्रांट किए हैं, कम से कम उतने हिंदुओं को तो भारत में आने दो। अभी एक महापाप,
और वो आने देना चाहते हैं, पाकिस्तान, पाकिस्तान उनको आसानी से देता है जाने का जरिया, आने का जरिया।
ये एक पिछले 6 महीने में मैं परिवर्तन देख रहा हूं। अ, जितनी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छीछा लेदर हुई है पाकिस्तान की, पाकिस्तानी हिंदुओं को लेकर, अब इन लोगों ने स्ट्रैटेजी, इनके जो एस्टेब्लिशमेंट है, इनका जो भी है, इनके मुल्लाओं ने, इन्होंने सबने एक स्ट्रैटेजी चेंज कर ली है। अ, पहले ये लोग जो हमारे पास फोन भी आते थे और जो हिंदू आते थे वो कहते थे कि तुम काफिर यहां से चले जाओ, तुम्हारी प्रॉपर्टीज, तुम्हारे मकान, तुम्हारा सोना, वो सब हमें मिलेगा, हमारे को तो अच्छा है, तुम चले जाओ यहां से। मेरे स्वयं के पास फोन आते थे इस तरह के, वहां के एस्टेब्लिशमेंट के।
हम्म,
अब मैं 6 महीने से देख रहा हूं कि 100 हिंदू गत जनवरी में जो अटारी बॉर्डर पर भारतीय वीजा मिला हुआ, उनको पाकिस्तानी सेना ने वापस लौटा दिया कि नहीं, हमारे देश की बदनामी होती है, तुम वापस जाओ।
जोधपुर और जैसलमेर में अभी तीन माह पहले राजस्थान सरकार ने इन निरीह हिंदुओं के जो दो दो तीन महीने पहले छप्परों में रह रहे हैं जो बेचारे हिंदू, उनके मकानों पर बुलडोजर चलवा दिए।
यहाँ हमारे यहाँ।
जयपुर, राजस्थान और में, जैसलमेर और जोधपुर में।
मैं मैं वही पूछ रहा हूं, मैं हैरान हुआ सुन के कि हमारा हिंदुस्तान में ही।
जी जी जी। और मैं, मैंने, मैं वहां पर अब जमीन खरीद के इनके लिए एक शरणस्थली मकान बना रहा हूं, वो एक अलग कहानी है। तो मैंने I just connected the dots, मैंने कहा ये कैसे हो सकता है कि क्योंकि इधर मकान टूटे और उधर वीडियोस यूट्यूब पर आ, उस पर ट्विटर पर आ गए। अब मुझे ऐसा लग रहा है पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट ये सोच रहा है, इनके मुल्लाओं ने समझाया होगा कि ये जो एक करोड़ हिंदू हैं और सिख हैं, अगर ये हिंदू के हिंदू बन के भारत में पहुंच गए तो जिस दिन गजवा हिंद होगा उस दिन हमसे लड़ेंगे ना, तो इनको तो पकड़ के मुसलमान बनाओ
तो चारों ने एक बार आरजू से बात करें, बहुत सारी बातें आपने कही हैं, आप यहाँ हुई हैं, कितना कितनी बातों से वो सहमत हैं।
ना।
हम भी वीडियोस तो हम भी कई बार देखते हैं आरजू, कभी कोई कोई मियाँ मिट्ठू है, जैसे उसने यही ज़िंदगी का अपना मिशन बना लिया है कि मुझे मुझे कन्वर्ट ही करना है लोगों को और कुछ नहीं करना है।
वो तो वो सरगना है इनका।
और हिंदू लड़कियां बच्चियां अगवा होती हैं, इसमें भी कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं।
जी बिल्कुल, ये बात सही है और मियाँ मिट्ठू को भी कई बार हम लोगों ने अपने शोज में भी बात की है और वैसे भी कि उसको अरेस्ट होना चाहिए, इसलिए कि ये ठीक नहीं है ये मामला जो चलता है, हिंदू बच्चियों को पकड़ के ले जाना या उनको ज़बरदस्ती उनकी जो है शादियां करवाना, रिलीजन चेंज करवाना। लेकिन ये कोई हल नहीं है कि सब लोगों को उठाकर और हिंदुस्तान भेज दिया जाए, बल्कि उससे तो और मामला खराब होगा। पाकिस्तान को खुद सोचना पड़ेगा और ये जो मुल्ला माफिया हमने यहाँ पे पाल के रखी हुई है उसको कंट्रोल करने की जरूरत है। सबसे पहले ये जो मियाँ मिट्ठू है इसको अरेस्ट होना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसकी पिक्चर्स जो आती हैं वो कभी इमरान खान के साथ और कभी जनरल बाजवा के साथ, तो आप समझ सकते हैं कि ये आदमी कितना पावरफुल है। लेकिन कहीं ना कहीं जाकर चाहे
नहीं तो ये फिर क्या करें, इंतजार, यहाँ केवल इंतजार किया जाए कि पाकिस्तान में कभी कोई ऐसी सरकार आए जिसके जिसके दिल में कम से कम कोई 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 रहम आएगा, जो जिसके दिल में इंसानियत होगी
नहीं
नहीं।
उन लोगों के लिए भी, और तब तक उनको उनके हाल पे छोड़ दें।
नहीं नहीं, ऐसी कोई सरकार नहीं आएगी।
घंटा।
नहीं नहीं सौरभ, ऐसी कोई सरकार नहीं आएगी और ऐसे लोग भी आपको जो है सरकार में मिलेंगे, ना ही आपको एस्टेब्लिशमेंट में मिलेंगे। ये तभी सही होगा जब इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जाकर कोई किस्म का Pressure pakistan पे बनाया जाएगा, चाहे वो अमेरिका कहे, चाहे वो सऊदी अरब कहे या कोई बड़ी कंट्री।
Exactly, very well.
जब तक ये प्रेशर यहाँ पे नहीं बिल्ड किया जाएगा तब तक यहाँ पर यही कुछ होता रहेगा जो हम होते हुए देख रहे हैं कि कभी मंदिर तोड़ देते हैं, कभी गुरुद्वारा तोड़ देते हैं, कभी किसी को कलमा पढ़ा देते हैं। मतलब इन्होंने अजीब एक तमाशा लगा रखा है और उससे कोई बाहर निकलने को तैयार नहीं है। जितनी भी एस्टेब्लिशमेंट है, जितनी भी फौज है, जितने भी पॉलिटिशियंस है, सब एक ही माइंड के हैं और इस जगह आके सब खामोश हो जाते हैं। इनको लगता है बहुत नेक काम कर रहे हैं, पता नहीं बहुत और दो चार करोड़ मुसलमान बना लेंगे तो कौन सा कारनामा करेंगे, ये शायद इनको खुद ही पता होगा। लेकिन ऐसे भी लोग अब मैंने देखे हैं जो बाहर निकल रहे हैं और वो इन लोगों का साथ दे रहे हैं जो माइनॉरिटी के लोग हैं पाकिस्तान में, उनके लिए आवाज़ उठा रहे हैं और उनकी मदद कर रहे हैं।
अच्छा देखिए, हम यहाँ बात कर रहे हैं पाकिस्तान में हिंदुओं पर, सिखों पर जो जुल्म हो रहे हैं उसके उस, उस, उसको लेकर के। शायन अली हमारे साथ हैं, यूएस में रहते हैं, पाकिस्तान के मूल, उनका मूल में पाकिस्तान है, परिवार पाकिस्तान से है ये खुद भी, और लेकिन अब इन्होंने अपना मजहब भी बदल लिया, अब ये हिंदू भी हो गए। पाकिस्तान में हिंदू होना मुश्किल है, आपने मुसलमान से खुद को हिंदू कर लिया शायद, क्यों?
जी बिल्कुल। देखिए, सबसे पहले मैं एक बात बताऊं आपको कि ये मेरे एंसेस्टर्स का कल्चर था। मैं समझता हूँ जो सनातन एक कल्चर है वो मेरे आ, वो कोई, मैं इसको कन्वर्जन नहीं बोलता क्योंकि it was in my blood since childhood. But I realise जब मैं इस्कॉन जाना स्टार्ट हुआ दो साल पहले, फिर मुझे बात एक्चुअल में रियलाइज हुई कि ये जो था ये मेरे अंदर बचपन से ही ये चीज थी। फिर आपने कहा कि पाकिस्तान के अंदर हिंदूज होना मुश्किल है या क्या, तो मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर आप इंसान होना बहुत मुश्किल है। अगर आप इंसान हो, अगर आप अच्छे इंसान हो, आप सच बोलते हो, तो I think आपके लिए पाकिस्तान में रहना बहुत मुश्किल है, चाहे मुसलमान हो, हिंदू हो, कोई भी हो। पाकिस्तान के अंदर सिर्फ हिंदूज के साथ हो रहा है ये तो हम सबको पता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर मुस्लिम भी सेफ नहीं है। अगर हम देखें तो सिर्फ पिछले साल ही I think 20 से 30 लाख पाकिस्तानी पाकिस्तान से निकलकर इंग्लैंड, यूएस चले गए और मेजोरिटी उसके अंदर मुस्लिम्स हैं। अब वो क्यों जा रहे हैं, सवाल सबसे बड़ा ये बनता है। उनको तो भाई आजादी होनी चाहिए हर चीज की, मतलब हर जॉब मिलनी चाहिए उनको, हर चीज मिलनी चाहिए, लेकिन वो बाहर निकलते हैं। मैं हमेशा से एक बात बोलता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो भी प्रॉब्लम है, like literally 90% of Pakistan problems are because of Pakistan education system. Pakistan के एजुकेशन सिस्टम में, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 80% यूथ है, अगर आप यूथ को गज़वा हिंद जैसी चीजें पढ़ाओगे, जिहाद जैसी चीजें पढ़ाओगे, तो यूथ तो इसकी तरफ आएगी। मैं 50-60 साल के जो बड़े लोग हो गए, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ। यूथ इस वक्त उनसे ज्यादा एक्सट्रीमिस्ट है। मैं आपको बताऊं, इवन आप चले जंग की बात तो छोड़ दें, आप सोशल मीडिया की बात भी छोड़ दें, इवन जब कोई क्रिकेट मैच होता है, इंडिया के अगेंस्ट इतनी इनकी नफरत होती है, जिस तरह के नारे लगाते हैं क्रिकेट मैच के अंदर कि जी हिंदुस्तान का क्या मतलब, हम बाहर में जा, हमको क्या, इस तरह के लोग नारे लगाते हैं सिर्फ क्रिकेट मैच के अंदर। तो आप देख सकते हैं कि ये नफरत कहाँ से आती है। और बात में वापस से आऊंगा कि हिंदूज के अंदर जो हो रहा है, I think हमने कश्मीर पर बहुत बात कर ली, लेकिन हमें पता है कि इंडिया के नेशनल एंथम में सिंध का नाम आता है, पाकिस्तान के नेशनल एंथम में नहीं आता। तो ये बहुत जरूरी है कि सिंध को भी जो है वो माना जाए, जिस तरह से कश्मीर, कश्मीर, कश्मीर तो इंडिया का पार्ट है, ये पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती है, लेकिन सिंध एक ऐसी चीज है जिस पर भी, कश्मीर तो चलो एक छोटा सा हिस्सा हो गया, लेकिन सिंध एक ऐसी चीज है जो इंडिया के साथ हमेशा था और अभी भी जो मेजोरिटी जो सिंध है, चले सिंध की बात भी आप हटा दें, पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने भी थे ऊपर से तो ना सब बोलते हैं कि जी पाकिस्तान जिंदाबाद, दिल दिल पाकिस्तान, इस तरह की लोग बातें करते हैं, लेकिन आप अगर इनके दिलों में जाकर देखेंगे तो ये हर लिटरली हर एजुकेटेड बंदा पाकिस्तान का 1947 के पार्टीशन को रिग्रेट करता है।
रिग्रेट करता है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, लेकिन वो ओपनली आकर नहीं बोलेंगे क्योंकि वो पाकिस्तान रहते हैं और उनको पता है कि वो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है वापस इंडिया जाने का।
ठीक,
और ये बात अभी।
एक बार जरा याना से मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्योंकि हम पाकिस्तान का रोल और पाकिस्तान के एस्टैब्लिशमेंट की जो के, के जो गुनाह हैं, दरिंदगियां हैं, उनकी हम बात कर रहे हैं। और हिंदुस्तान में तो आज़ादी के बाद भी जो एथनिक क्लेंजिंग का जो हमारे ऊपर सबसे बड़ा दाग है वो तो कश्मीरी हिंदुओं का है, कश्मीरी पंडितों का के साथ जो हुआ वो है, और उसमें पाकिस्तान का जो रोल था वो हम सब समझते भी हैं। वो कुछ जो इन्फ्लुएंस पाकिस्तान का रहा कश्मीर के खास करके नौजवानों के ऊपर, जब लोग आतंकवाद से भी जुड़े जाना, आज उसकी क्या स्थिति है?
हम्म हम्म। देखिए, सरकार जो है एक चीज़ समझ चुकी है आ, और कई सालों से पिछले मतलब even I I would say 370 के हटने से पहले से भी ये रियलाइजेशन आ चुका था कि कश्मीर में ये इन्फ्लुएंस किस तरह बढ़ रहा है। देखिए, इसमें बहुत सारे पहलू हैं जो इन सब ने बताया। इस सब के पीछे एक पहलू है जिसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। मदरसे जो हैं, हर एक ने बोला एजुकेशन जो है वो गलत जा रहा है, पाकिस्तान में एक एजुकेशन स्ट्रीम गलत जा रहा है, क्योंकि वहाँ पर चालीस हज़ार मदरसे हैं जो ढाई मिलियन यूथ को पढ़ा रहे हैं। अच्छा, और ये मदरसे क्या कर रहे हैं? वैसे ऐसे मदरसे इवन इंडिया में मौजूद हैं, चौबीस हजार मदरसे हैं जिसमें से चार हजार आठ सौ अस्सी जो है वो अनरिकॉग्नाइज्ड हैं।
मैं बोलने वाला था, हमारे यहाँ भी मदरसे चलते हैं।
Now what am I coming to which point? और उसकी वजह से आप देखिए मेवात में क्या हो रहा है, इधर उधर देश में अलग अलग जगहों पे शाहीन बाग क्यों हुआ, ये इन्हीं मैं सीधे मदरसे की सोच से जोड़ती हूँ,
ये आप सीधे मदरसे की सोच से जोड़ती हैं?
तो और और किससे जोड़ेंगे?
because एक सेकेंड,
आपने इनकी थियोलॉजी पढ़े आप, it is
एक एक
मेरे पास बहुत
written.
बार एक,
टाइम के बाद आए, प्लीज
हाँ,
हाँ बोल।
मुझे बताने दीजिए। सो द पॉइंट इज कि आ, हम क्या चीज़ नहीं देख रहे हैं वो ये है, इंडिया में पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा मुस्लिम्स कहाँ रहते हैं? इंडिया में। इंडिया का फर्ज ये भी बनता है कि इस्लाम की जो हाईजैकिंग की जा रही है उसको रोके। आप मुझे बताइए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के सामने क्या पेश किया? कुरान पाक। कुरान पाक में सिर्फ इस्लाम का जिक्र है, मुसलमान का जिक्र है। ये सब क्या है फिर? देवबंदी, बरेलवी, हनबली, हनफी, सलाफी, वहाबी, ये सब क्या है? और ये क्या सिखा रहे हैं? हज अकबरी क्या है? अपना अपना इस्लाम निकाल कर बैठे हैं। हर कोई उलेमा को लगता है कि वो अपनी अपनी तफसीर निकालेगा हर एक आयत के बारे में और अलग अलग इस्लाम पढ़ा रहे हैं लोगों को। इस्लाम जब ये फॉलो ही नहीं कर रहे, इस्लाम को हाईजैक कर रहे हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इस्लाम को हाईजैक होने से बचाओ, सिर्फ हिंदुइज्म को नहीं, इस्लाम को जो हाईजैक किया जा रहा है इन मदरसों में गलत गलत सिखा। हज अकबरी नाम की कोई चीज़ नहीं है, लेकिन हज अकबरी जो सिखाया जाता है पाकिस्तान के मदरसों में वो ये है, हज अकबरी क्या है? The greatest form of service to Allah. What is it? कि एक हिंदू को कन्वर्ट करके मुस्लिम बनाओ।
तभी तो ये सब हो रहा है। Kashmir की बात करते हैं, Kashmir में क्या हो रहा है? इनका एक Kashmir इलाका है, शायद सिंध में है, थर्टी हिंदूज को वहां पे होस्टेज रखा है, आज भी कोई कुछ कर रहा है? अच्छा, एक ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, पाकिस्तान में ही मौजूद है, कुछ अच्छे लोगों ने उसको बनाया है, जैसे अच्छे लोग भी हैं, जैसे शायन और आरजू जैसे अच्छे लोग भी पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। <laughs> उन्होंने एक महीना पहले ही ये बता दिया था कि कुछ लोग जो है रॉकेट लॉन्चर्स लेके मंदिर उड़ाने वाले हैं, उन लेकिन उस पर किसी ने ध्यान नहीं दिया उनकी रिपोर्ट पे। और डेढ़ सौ साल पुरानी माता मरी की टेम्पल जो है वहां पे खत्म कर दी रॉकेट लॉन्चर से। जो इन हॉस्टेजेस को जो लिया हुआ है वहां पर जानबूझ के पहले इलेक्ट्रिसिटी को उड़ा दिया गया, फिर भी वहां के लोगों ने बोला कि हमने पुलिस की वैन्स वहां देखी, पुलिस कवर दे रही थी उन लोगों को जो होस्टेज ले रहे थे हिंदुओं को, एक एक करके उनको।
हम्म
अच्छा, दुनिया में कहीं कोई कुरान जला देता है तो हिंदू को मारते हैं पाकिस्तान में, कोई सीमा हैदरी पबजी पे खेल के यहाँ पे भाग कर आती है तो हिंदू को मारते हैं पाकिस्तान में, कहीं भी कुछ भी होता है हिंदू को मारते हैं पाकिस्तान में।
पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटी खतरे में है, हम सब इतनी देर से इस पर बात कर रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर होना चाहिए एंटी कन्वर्जन लॉ, ये आप धर्मांतरण धर्मांतरण विरोधी कानून पाकिस्तान में होना चाहिए वहां की माइनॉरिटी को बचाने के लिए। वो कानून कहां बन रहा है? वो कानून बन रहा है हिंदुस्तान में। किसके लिए? मेजॉरिटी के लिए। हम हिंदुस्तान में एंटी कन्वर्जन लॉ बनाते हैं कि मेजॉरिटी को कन्वर्ट करना बंद करो। ये मेरे ख्याल से ये,
आप अब भी मानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस में आप आजाद हुए थे? सत्ता का हस्तांतरण हुआ, भले लोगों के हाथ से सत्ता चोरों के हाथ में चली गई, और सत्तर साल तक वो जो तांडव, जो फॉल्सिफिकेशन ऑफ हिस्ट्री, जो फॉल्सिफिकेशन ऑफ फैक्ट्स, सेंसस नहीं कराता ये देश।
ठीक,
सेंसस में ये पता, मैं जो एक करोड़ का आंकड़ा दे रहा हूं वो बिल्कुल एम्पेरिकल है। There is no data to me.
कि एक्चुअली हैं कितने, किसी कुछ एक्चुअली पता नहीं।
मैं अपनी बुक में ढूंढ रहा हूं, मैं कहां से पकड़ में आऊं लाऊं इसे?
अरे मैं जब आरजू से मैं ये पूछना चाह रहा था, देखिए हम हम जब स्कूल में थे आरजू, तो हम तो पढ़ते थे इंडियन सेक्युलर वैल्यूज, हमने वही पढ़ी है। हमने हमारी टेक्स्ट बुक्स में मुझे याद नहीं है कि हिंदू मुस्लिम तो ये शब्द भी बड़ी मुश्किल से आते थे, टेक्स्ट बुक्स में होता नहीं था हमारी। उसके अलावा दूसरी बात यह कि हमने मुगल भी पढ़ा है, हमने तुगलक भी पढ़ा है, हमने सब कुछ पढ़ा है। हमारे यहाँ तो शिकायत यह है कि आपने उनसे पहले का कभी कुछ नहीं पढ़ाया जाता किताबों के अंदर। अब उसको थोड़ा सा ठीक करने की कोशिश हो रही है। आपके यहां पर स्कूलों में क्या पढ़ाया जाता है? उन्नीस सौ सैंतालीस क्या था? उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो आज पाकिस्तान है वो क्या था, उसके बारे में कभी कुछ बताते?
बिल्कुल बताते हैं। और अब तो लोग ये कहने लगे हैं कि हमारी जो टेक्स्ट बुक्स हैं उसमें से पाकिस्तान हिस्ट्री जो है वो यकीनन निकाल देनी चाहिए, क्योंकि वो हम बच्चों को गलत हिस्ट्री पढ़ा रहे हैं और हमेशा से ये बता रहे हैं कि सारी जंगें जो हैं वो भारत ने शुरू की थी और जीत हम गए थे। तो ये अब जाके लोगों को पता चला कि जंगें हमने शुरू की थी और हम जीते भी नहीं थे। तो ये मेरी जनरेशन तक तो हमने यही पढ़ा था। अब जो अगली जनरेशन आई है, मेरे ख्याल है शायद उसको सही हिस्ट्री का पता हो और वो शायद कुछ सही पढ़ सके। लेकिन ये ज़रूर है कि जो जो मदरसों की बात आप लोग कर रहे थे, तो बिल्कुल पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा इशू जो है, जो कुछ होता है माइनॉरिटीज़ के साथ, उसमें मदरसों का भी हाथ है। और सबसे पहले मैं बहुत बार कह चुकी हूँ कि इन मदरसों को बंद हो जाना चाहिए।
जी।
और लेकिन इनको इतना फंड दिया जाता है, इनको बड़े बड़े बिजनेस का टाइकॉन्स जो हैं वो जाके फंड करते हैं कि अगर इन मदरसों से पैसा ले लिया जाए तो हम उल्टा आईएमएफ को कर्जा दे देंगे, इतना पैसा है इन लोगों के पास।
जी ठीक। सर, आज का क्लोजिंग कमेंट वोरा साहब आपसे मैं लेना चाहता हूँ। अभी चर्चा में किसी ने कहा था, मैं नाम नहीं रिकॉल कर पा रहा, हमारे नेशनल एंथम में सिंध है, हमारे नेशनल एंथम में तो है, लेकिन हमारी सरहद में नहीं है जी।
उस पर मैं कमेंट नहीं करूंगा, इतना ही कहूंगा कि World Bank, IMF, Saudi Arabia, China, America Pakistan को कड़की से तो बचा लेगा, लेकिन पाकिस्तान को पाकिस्तानियों से कौन बचाएगा?
चलिए, बहुत शुक्रिया करेंगे हम। आज बहुत सारे मुद्दों पर बात हुई और जैसा हमने शुरुआत में आपसे एक बात कही थी कि आ, हर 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 चीज़ की सालगिरह, चाहे हमारी हमारी अपनी ज़िंदगी की सालगिरह हो या जैसे हमारे देश में आज आज़ादी की सालगिरह हम मना रहे हैं, तो ज़रूर सोचिएगा कि आप कहाँ से चल के कहाँ पहुँचे हैं और आगे हमें कहाँ जाना है। तो वो आपको वो फैसले लेने में मदद करेगा जो एक अच्छा नागरिक, एक अच्छा शहरी होने के लिए आपको लेने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का जुड़ने के लिए हमारे साथ। दीपक वोरा साहब, याना मीर जी, डॉक्टर अमरेंद्र रत्नू जी हमारे साथ थे, पाकिस्तान से हमारे साथ आरजू काजमी जुड़ी, शायन अली हमारे साथ जुड़े, मिर्जा साहब हमारे साथ जुड़े और खासकर आप लोगों का आप स्टूडियो में आए और हमारे साथ कार्यक्रम का हिस्सा बने। बहुत धन्यवाद आप लोगों का, बहुत शुक्रिया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।